स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो science Thursday में। आज हम लोग बात करेंगे SDR के बारे में, यानी कि software defined radio के बारे में। तो आइए समझते हैं। तो सबसे पहले ये समझिए कि IDEA क्या था। IDEA ये है कि radio जो है हम लोग हर जगह, हर समय, हर वक्त, हर पॉसिबल जगह पे इस्तेमाल करते ही हैं। पूरी दुनिया radio पे चलती है सीधा सीधा। और हमारे पास जितने औजार थे radio के लिए इस्तेमाल करने के लिए वो सब टेलर मेड होते थे। जैसे कि कुछ बने होते थे एफएम के लिए, कुछ बने होते थे ham radio के लिए, कुछ बने होते थे एयर इसके लिए वॉकी टॉकी के लिए, कुछ बने होते थे एरोप्लेन एयर ट्रैफिक कंट्रोल के लिए। तो है तो ये सब radio ही, लेकिन समझ रहे सबका टूल के जो BANDS होते थे उसमें बहुत नैरो पे फोकस करके, मतलब समझिए एक औजार है जो एक ही काम कर सकता है। तो इससे हिसाब ये समझिए कि हम लोग जैसे जैसे हमारी technology बढ़ती गई, हमारा radio बैंड का इस्तेमाल जो है बढ़ते चला गया। अभी जैसे आपके घर में ही आराम से दो radio बैंड तो इस्तेमाल हो ही सकता है, जिसमें 2.5 गीगाहर्ट्ज़ होगा और एक 5 गीगाहर्ट्ज़ होगा वाईफाई के लिए ही, प्लस मोबाइल का एक अलग होता है। तो हिसाब ये बना कि हम लोग बहुत चीज़ इस्तेमाल करने लगे, बैंड जो है बहुत बड़ा हो गया। आपका पुराना अगर आपके पास radio सेट आता होगा ऐसा, उस पर देखते हो ज़्यादा चीज़ वो नहीं दिखा सकता। लेकिन अगर आप जैसे जैसे मतलब मॉडर्न इंडस्ट्री आई, मॉडर्न technology इस्तेमाल हुई, हम लोग का radio का इस्तेमाल बढ़ते चला गया। तो अब बैंड जो हम लोग कवर करते हैं वो बहुत बड़ा हो गया है। तो हिसाब ये बनता है कि हम लोग ऐसा कुछ चाह रहे थे जो हार्डवेयर हम लोग दें, लेकिन सॉफ्टवेयर जो है उसको प्रोसेस कर सके। तो सॉफ्टवेयर प्रोसेस करने से क्या हुआ, सॉफ्टवेयर अगर उसको प्रोसेस करता है तो बहुत बड़ा बैंड को हम लोग हैंडल कर पाएंगे, क्योंकि जनरली आप जितने हार्डवेयर में सब चीज़ बनाते हैं उसमें यही प्रॉब्लम था कि एक हार्डवेयर सिर्फ एक काम कर सकता है। सॉफ्टवेयर को आप रिकन्फिगर कर सकते हैं, हार्डवेयर को रिकन्फिगर करने के लिए फिजिकली खोल के छेड़खानी करना पड़ेगा। तो IDEA किसी को यही आया कि radio है, इस्तेमाल हर जगह होता है, खूब सारे BANDS भी इस्तेमाल होते हैं, तो क्यों ना ऐसा किया जाए कि एक हार्डवेयर बनाए और उसके साथ ऐसा सॉफ्टवेयर करें जो सॉफ्टवेयर ही सारा काम करते हैं। मतलब हार्डवेयर सिर्फ एक जनरल पर्पस रहे और सॉफ्टवेयर ही उसका सारा मेन करे कि उसके एफएम निकालना है, उसे एयर ट्रैफिक निकालना है, उसे सैटेलाइट डेटा निकालना है, जो उसको करना है वो सॉफ्टवेयर करेगा, ना कि हार्डवेयर। तो ये समझिए, मतलब आप radio जो देखते हो उसमें कई सारे इक्विपमेंट्स होते हैं, जिसमें रिसीवर होता है, तो रिसीवर के अंदर घुसेगा तो बहुत सारा होता है, मॉड्यूलेटर होता है, ऑसिलेटर्स होते हैं, बहुत सारा चीज़ होता है, और तब जाके एंड में आपका सिग्नल निकलता है। तो उसमें भी सिग्नल रॉ सिग्नल होता है और एक प्रोसेस सिग्नल होता है जिससे आपको एम्पलीफायर चलाया जाता है, ऑडियो निकलता है। तो ये दोनों में बहुत अंतर होता है। तो हिसाब वही है कि सिग्नल रिसीव करना, प्रोसेस करना, वो काम हार्डवेयर करेगा, लेकिन उस प्रोसेस करने के बाद जो आउटपुट आ रहा है वो आउटपुट ह्यूमन रीडेबल नहीं होगा। उसको ह्यूमन रीडेबल करने के लिए आपको सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो अब बात करते हैं BANDS के बारे में। तो यहाँ पे समझिए कि ये बात जो मैं बोल रहा हूँ कि हर चीज़ radio इस्तेमाल करता है, तो हर एक चीज़ करता है। यहाँ पे एकदम समझ लीजिए, काफ़ी बार radio radio कहने पे लगता है कि अरे वो आदम जमाने यूज़ होता था, आप हम लोग नहीं करते। आपका सैटेलाइट डिश टीवी भी radio का ही प्रजाति पे चल रहा है। तो प्रॉब्लम यह है कि आ, मतलब हम लोग एयरक्राफ्ट में इस्तेमाल करते हैं, सैटेलाइट में इस्तेमाल करते हैं, मोबाइल में इस्तेमाल करते हैं, एफएम में इस्तेमाल करते हैं। तो नेमिंग कन्वेंशन जो है इसका, कौन से बैंड को क्या बोला जाएगा, उसका अलग अलग रूल्स है और उसके तीन मेन कैटेगरी आते हैं। तो एक कैटेगरी है जैसे मिलिट्री, जिसे जनरली इस्तेमाल करेगी, ईयू का और नेटो का सैंक्शन है, उसमें एक ए बैंड है, बी बैंड है, सी बैंड है, डी बैंड है। ये जनरली आम पब्लिक के इस्तेमाल नहीं करते, ये मिलिट्री करेगी। अगर मिलिट्री मान लो किसी पे स्पाई कर रही है तो मिलिट्री बोलेगी कि हमें डी बैंड का इस्तेमाल करके करना है।
अब बात करते हैं आई ट्रिपल ई का। ये जनरली इलेक्ट्रॉनिक्स रिलेटेड चीज़ में ये बैंड का इस्तेमाल करते हैं, जिसमें आता है एच एफ आता है जो जनरली स्टार्ट हो जाएगा आपका समझिए पाँच मेगाहर्ट्ज़ के आसपास से, और उसके बाद वी एच एफ यानी वेरी हाई फ्रिक्वेंसी इस्तेमाल होगा, फिर ultra high frequency, ultra high frequency अब आप बात कर रहे हैं गीगाहर्ट्ज़ में, एल बैंड हो जाएगा, एस बैंड हो जाएगा, सी बैंड हो जाएगा, एक्स बैंड हो जाएगा। और एक्स बैंड ये सब तो आप लोग आजकल बहुत सुनते होंगे, सैटेलाइट इंटरनेट के लिए वही चाहिए, एक्स बैंड है, फिर के बैंड है, के यू बैंड है, के ए बैंड है, फिर वी बैंड है, डब्ल्यू बैंड है और मिलीमीटर वेव है जिसपे फाइव जी चलने वाला था, जबकि मिलीमीटर का सबसे बड़ा साइड इफेक्ट होता है इसका रेंज बहुत ख़राब होता है। तो यहाँ पे एकदम समझिए फ्रीक्वेंसी जैसे आपका घटते जाएगा आपका रेंज बढ़ते जाएगा, फ्रीक्वेंसी जैसे जैसे आप ये करते जाएंगे मतलब बढ़ाते जाएंगे डेटा थ्रूपुट बढ़ जाएगा लेकिन रेंज घट जाएगा। ये आप घर में भी देख सकते हैं कि आपका फाइव गीगाहर्ट्ज़ वाला राउटर जो है ज़्यादा दूर नहीं भेज पाता, वही राउटर अगर टू पॉइंट फाइव गीगाहर्ट्ज़ पर चल रहा है वो ज़्यादा दूर भेज पाता है सिग्नल। तो हिसाब वही समझिए कि फ्रीक्वेंसी जितना कम रेंज उतना ज़्यादा। इसीलिए जो ए एम होता था बहुत लो फ्रीक्वेंसी इस्तेमाल करता था, तो मतलब समझिए दिल्ली में ट्रांसमिशन करते थे वो ऑलमोस्ट पूरी इंडिया में सुना जा सकता था। और जैसे बहुत लो फ्रीक्वेंसी अगर आप इस्तेमाल करें तो आप दूसरे कॉन्टिनेंट में सीधे बात कर सकते हैं क्योंकि रेंज बहुत ज़्यादा होता है। और माइक्रोवेव जो बोलते हैं ना कि मोबाइल टावर सब माइक्रोवेव में चलते हैं, माइक्रोवेव का मतलब होता है जो भी चीज़ 300 मेगाहर्ट्ज़ के ऊपर आ जाए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन का और 300 गीगाहर्ट्ज़ के अंदर का ये स्पॉट जो है, ये जोन जो है, इसे हम लोग माइक्रोवेव कहते हैं। और अगर आप आई टी यू यानी कि जो radio का और, मतलब जो radio के दुनिया में जो इस्तेमाल होता है उसमें नाम बड़ा इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग है, जैसे है वी एल एफ यानी कि वेरी लो फ्रीक्वेंसी, फिर थोड़ा ऊपर जाइए लो फ्रीक्वेंसी पे आए, फिर एम एफ आता है मीडियम फ्रीक्वेंसी, फिर आता है एच एफ। अब आप radio में घुस रहे हैं जो आम लोग इस्तेमाल करते हैं, एच एफ आ गया वही दस मेगाहर्ट्ज़ के आसपास वाला जोन में आता है। फिर आता है वी एच एफ यानी कि वेरी हाई फ्रीक्वेंसी, फिर थोड़ा ऊपर जाए अल्ट्रा हाई फ्रीक्वेंसी, ये अब गीगाहर्ट्ज़ में आप घुस रहे हैं, उससे ऊपर जाइए दस गीगाहर्ट्ज़ वाले जोन में चले जाइए तो उसे बोला जाएगा सुपर हाई फ्रीक्वेंसी। फिर उससे ऊपर चले हंड्रेड गीगाहर्ट्ज़ पे चल जाइए, अब आप बात कर रहे हैं एक्सट्रीमली हाई फ्रीक्वेंसी पे। और फिर वन टेरा हर्ट्ज़ पे चल जाइए यानी आप एक्सरे पे बात कर रहे हैं तो आप T H F, ludicrously high frequency का ऐसे करके है। अ, तो यही समझिए ये सब तीनों बैंड है, इसीलिए आपको कई जगह पे एक ही चीज़ लोग अलग-अलग नाम से आपको बताते रहेंगे। कहीं जैसे मिलिट्री वाला कोई चैनल देखिएगा तो बोलेगा कि ये लोग डी बैंड इस्तेमाल करते हैं, वही कोई जो मतलब इलेक्ट्रॉनिक्स से बात डील करता है वो डी बैंड को ही एल बैंड बोलेगा। अब वहीं जो एमेचर radio में है वही उस बैंड को ही बोलेगा यू एच एफ बैंड में आता है। तो ये समझना ज़रूरी है कि एक ही बैंड को अलग-अलग तरीके से डिस्क्राइब किया जाता है। तो जनरली अगर आप कुछ ऐसा बोलना चाहते हैं जिसमें एकदम गारंटीड हो कोई दूसरा मिसअंडरस्टैंडिंग नहीं करे, सीधे फ्रीक्वेंसी बोलिए और पूरा बोलिए। जैसे हम लोग एफ एम सुनते हैं तो एफ एम में जैसे एक चैनल मुझे बहुत पसंद है कलकत्ता में, one O four F M free fever one O four, तो वन ओ फोर आप बोल रहे हो तो उससे कुछ भी हो सकता है ना, वन ओ फोर किलो हर्ट्स में भी हो सकता है, मेगा हर्ट्स में भी हो सकता है, गीगा हर्ट्स में भी हो सकता है, टेरा हर्ट्स में भी हो सकता है। तो इसीलिए आप अगर आप पूरा बोलते हैं कि one zero four dot one ये मीडियम में, मीडियम बोल रहा हूँ, मेगा हर्ट्स में, तब आप एग्जैक्टली बता रहे हो, तब फर्क नहीं पड़ता आप किस बैंड में हो, तब एग्जैक्टली आपने लोकेशन बता दिया इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम में। तो लोग ये करते हैं। और फिर आप लोग में से जो लोग एमेचर radio के प्रति थोड़ा ध्यान देते हैं वो लोग थोड़ा अलग तरीके से बात करते हैं। वो बात करते हैं six metre wave, seven metre wave, two metre wave, मतलब वो बात कर रहे हैं बहुत लो फ्रीक्वेंसी वाला, तो उसका बैंड का जो मतलब फ्रीक्वेंसी होती है उसके टोटल ये आ, इसको बैंडविड्थ को नापते हैं, बैंडविड्थ मतलब पीक टू पीक को नापते हैं, वो बहुत बड़ा होता चला जाता है, तो वो अलग हो जाता है। यही समझिए, दुनिया में सिर्फ नेमिंग कन्वेंशन को समझने में आधा लोगों का दिमाग से धुआं निकल जाएगा। अब बात करते हैं एंटीनास के बारे में। तो ये समझिए कि एंटीना तो आप सभी को पता ही हो कि एंटीना एक पूरा फील्ड ऑफ स्टडी है। मतलब आपको एक अच्छा इंजीनियर मिल सकता है जो पूरा एकदम प्रोसेसर बना दे, एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर बना दे, लेकिन जैसे उसे बोले एंटीना छू भैया क्षमा करो, एंटीना के लिए अलग इंजीनियर आते हैं। ये पूरी एक अलग दुनिया है। आपके मोबाइल फ़ोन में जो एंटीना लगा है, सो कि बहुत जिनका उम्र होगा उनको याद होगा मोबाइल में पहले ऐसे एंटीना जैसे खींच के निकाल सकते थे, फिर सैमसंग का पुराने पुराने मोबाइल में छोटा छोटा एंटीना आना है, लेकिन एंटीना तब भी था। फिर एक एक ऐसा हुआ कि सारे मोबाइल में एंटीना गायब हो गया, एंटीना मतलब आ, ये हो गया, एम्बेडेड हो गया। उसको करने के लिए बहुत इंजीनियरिंग लगी थी कि एंटीना उतना आ, मतलब पीसीबी में डायरेक्ट किया जा सके। तो फिर देखते देखते four G antenna, five G antenna, five G ने एंटीना इतना रुलाया है सारे मैन्युफैक्चरर्स को कि मतलब सब रो दिए, चाहे वो एल जी हो, चाहे सैमसंग हो, चाहे एप्पल हो, सब रो दिए फाइव जी का एंटीना बनाने में कि एंटीना क्योंकि वो बहुत ईजिली ब्लॉक होता है, हाथ पकड़े ब्लॉक हो गया सिग्नल। और मतलब एप्पल के केस में तो था ही एप्पल फोर जहाँ तक याद है कि उसको पकड़ लेने पर उसका सिग्नल आना बंद हो जाता क्योंकि एंटीना इंजीनियर ढंग से ध्यान नहीं दिया था। तो एप्पल था तो एप्पल बोले you are holding it wrong बोल दिए, जबकि गलती था कि इंजीनियरिंग वाले डिपार्टमेंट ने ढंग से स्टडी नहीं किया कि भैया हाथ से पकड़ोगे ना फ़ोन को, फ़ोन हवा में नहीं रहेगा, तो उसी कारण से वो हो जाता। तो एंटीना का एक समझ लीजिए एकदम अलग दुनिया है जिस पे लोग पीएचडी के ऊपर पीएचडी करते हैं तब जाके कुछ कर पाते हैं। लेकिन अगर इसका बेसिक मतलब एकदम गाड़ी खोल रहे हैं, खास करके लॉन्ग वेवलेंथ वाले, यानी कि जो बहुत हाई फ्रीक्वेंसी नहीं है, लो लोअर फ्रीक्वेंसी के बारे में बात करें, मेगा हर्ट्ज से बात कर रहे हैं, उससे भी नीचे की बात कर रहे हैं, आप आराम से घर में बना सकते हैं। ऐसे करके ही radio स्टार्ट हुआ था। और फिर बात करें आपका जो भी software defined radio आप खरीदते हैं उसका परफॉर्मेंस, यानी वो कितना अच्छे से रिसीव करता है, कितने अच्छे से काम करता है, वो सीधा सीधा डिपेंड करता है कि आपका एंटीना कैसा है। एंटीना बम बम आपका गया गुजरा भी SDR भी अच्छा काम करने लगेगा, और अगर एंटीना खराब है और ढंग का आप SDR लगा देते तो कोई फर्क नहीं पड़ता। ये जैसे समझिए ना, कैमरा में होता है, कैमरा और लेंस, लेंस अगर अच्छा नहीं है तो फ़र्क नहीं पड़ता आप कितना बढ़िया कैमरा पीछे लगा रहे हैं, वही बात हो जाता है। तो डीआईवाई में क्या कैसे कैसा लोग बनाते हैं, कुछ कुछ केस में लोग सीधे टीवी एंटीना लगा देते हैं। ये कुछ कुछ स्पेक्ट्रम में अच्छा काम करता है, कुछ में नहीं करता, तो डिपेंड करता है कि कौन सा बैंडविड्थ आप चाह यूज़ करना चाह रहे हैं। वो बैंडविड्थ पे अगर ये रेजोनेट अच्छे से करता है, बम बम नहीं करता है तो आप लटक जाएंगे। फिर एक बात हो जाता है, सैटेलाइट से इमेज डाउनलोड करने के लिए लोग वी डायपोल बनाते हैं, फिर कुछ लोग मतलब ज़्यादा लॉन्ग रेंज कम्युनिकेशन के लिए डायपोल बनाते हैं, फिर किसी को बहुत लो फ्रीक्वेंसी में बात करना है तो मोनोपोल बनाते हैं, फिर इस तरह का हेलिकल एंटीना बनाते हैं। बहुत सारा चीज़ बनाया जा सकता है आराम से घर में। radio में जो अगर आप चाहते हैं कि मैं एक ऐसा radio टावर अपने छत पे लगाऊं जिस पे ham radio को सुन सकूं, एफएम सुन सकूं, एएम सुन सकूं, radio मतलब जितने प्लेन जा रहे हैं प्लेन का radio आप सुनना चाहते हैं, अगर आप बड़े शहर में एयरपोर्ट अगल बगल है तो तो वो भी आप उसके लिए भी एंटीना आता है। अलग अलग डिज़ाइन के एंटीना अलग अलग लेंथ ऑफ वायर से बनाए जाते हैं जो एक स्पेक्ट्रम पे अच्छे से काम करता है। तो ये सब घर में बनाया जा सकता है। और यही जैसे ही आप SDR लेंगे, पहले तो आप इक्विपमेंट के साथ छेड़खानी करेंगे, फिर सॉफ्टवेयर के साथ करेंगे, एंड में आप घूम फिर के एंटीना पे आएंगे। एंटीना बम बम, सब बम बम, एंटीना नहीं बढ़िया कोई फ़ायदा नहीं है। अब बात करते हैं कैसे कैसे औजार लगते हैं इसमें। तो सबसे पहले ये समझिए कि गाड़ी आपकी खुली है एंटीना से। तो मेरे पास जैसे मुझे गिफ्ट भेजा गया है ये एयर स्पाई के हिसाब से, आ, उन कंपनी ने मुझे खूब सारे किट्स दिए। जैसे एक SDR ये दिया गया है, एक मिनी SDR है जो मोबाइल में लोग मोबाइल या लैपटॉप के लिए इस्तेमाल करते हैं, जो एकदम छोटा सा, काफ़ी छोटा है। और एक ठो और है जो ब्रिक एयर स्पाई, ये सब तीन ठो मेरे पास भेजा गया है। और इस सब में आप चाहें तो ये भी कर सकते हैं, अप कन्वर्टर और डाउन कन्वर्टर का इस्तेमाल करके ऐसे ऐसे BANDS को भी देख सकते हैं जो ये नेटिवली नहीं सपोर्ट करता। जैसे कि मान लीजिए इसमें अगर आप चाहते हैं कि ये स्पेस एक्स का वीडियो का डाउनलोड करना चाह रहे हैं, स्पेस एक्स का रॉकेट से जो Telemetry निकल रहा है उसको आप डाउनलोड करना चाह रहे हैं, ये उस फ्रीक्वेंसी को डायरेक्टली नहीं सपोर्ट करता, लेकिन आप डाउन कन्वर्टर लगा के इसी से यूज़ कर पाएंगे। इसीलिए लोग Software Defined Radio के पीछे आजकल भागने लगे हैं। तो ये समझना वही ज़रूरी होता है कि सबसे पहला चीज़ होगा आपके पास एंटीना होना चाहिए। तो एंटीना के तौर पर मैंने तो ऐसा एक तो खरीद लिया, लेकिन ये कोई खास काम कर नहीं रहा, गाड़ी के लिए आता है एंटीना। और जितने भी Software Defined Radio आते हैं हर एक में ज़रूरी नहीं है, लेकिन जनरली सब में SMA कनेक्टर रहता है। अगर आप इंडिया में ये काम कर रहे हैं सीरियसली, तो मैं सबसे पहला काम कहूँगा कि आप एक अडाप्टर खरीदें, क्योंकि इंडिया में अगर आप बड़े शहर में तो आपको SMA का डायरेक्ट चीज़ मिल जाएगा, लेकिन छोटे शहर में नहीं मिलने वाला। आपको जनरली ये खरीदना होगा। आ, मैं दिखा देता हूँ, और इसका amazon एफिलिएट लिंक भी दे दूंगा। आपको इस तरह का एक अडाप्टर लेना होगा जो SMA कनेक्टर एक साइड में होगा, छोटा वाला कलर का, और दूसरा सिल्वर कलर का ये F कनेक्टर होगा। ये F कनेक्टर आपके DTH में रहता है, और वो चूंकि हर जगह इस्तेमाल होता है DTH, आप गांव से गांव में एक जगह पे आपको मिल जाएगा बंदा है जो DTH का तार उर का सब करता है, आ, मतलब क्रिम्पिंग करना, एंड लगाना, वो सब आपको हर जगह मिल जाएंगे। तो सबसे आसान आपके लिए, मतलब पहला इन्वेस्टमेंट आपका यही होना चाहिए, आप ऐसा लीजिए ताकि कोएक्स केबल आपको सब मिल जाएगा, अडाप्टर मिल जाएगा, और जितना अच्छा से आप कर पाएंगे कर पाएंगे, सारा सही सारा चीज़ आसानी से हो जाएगा। नहीं तो अगर आप बड़े शहर में तब तो कोई बात नहीं है, तब तो आपको ये नेटिवली मिल जाएगा, ये कनेक्टर आपको नेटिवली मिल जाएगा, लेकिन छोटे शहर में नहीं मिलता। इसीलिए मैंने ये इस पर इन्वेस्टमेंट किया। बहुत महंगा लग गया भाई इसको, मतलब डेढ़ सौ दिखा रहा था, लेकिन हमको खरीदने में इसका लग गया करीब पाँच सौ, क्योंकि मतलब शिपिंग वो लोग डी amazon से ही था, लेकिन शिपिंग वो डी डी टी डी सी से कर रहे थे। तो ये मैं ज़रूर कहूँगा कि अगर आप Software Defined Radio में सीरियस हैं और आप बड़े शहर में नहीं हैं तो प्लीज़ इस पर खर्च कर लीजिए, खुश रहिएगा, क्योंकि इसके जैसे ही आप इसको कन्वर्ट कर लेते हैं अब सारा चीज़ इंडिया में आपको मिलेगा। इसको टर्मिनेटर, केबल जैक, सब चीज़ आपको मिलने लगेगा, कोई दिक्कत नहीं रहेगा। तो ये, ये Software Defined Radio के साथ सबसे पहला यही एक फजीहत हो जाता है, एंटीना जोड़ेंगे तो जोड़ेंगे कैसे। अब इसके बाद ये रहता है कि मैं इस एंटीना का बड़ा भाई करूंगा, और इससे आप आराम से एफ एम ए एम सुन सकते हैं। और ये एक्चुअली हाई फ्रिक्वेंसी के लिए ज़्यादा एफिशिएंट रहता है। तो जैसे मान लीजिए आपके पास कोई radio है जो radio छोड़ दीजिए, जैसे आप चाहते हैं कि आपके पास डोंगल है, ये, आ, मतलब वाईफाई ये वाला डोंगल है, क्या बोलते हैं, जो फोर जी डोंगल है, फाइव जी डोंगल है, उस सब के लिए भी एक छोटा सा अडाप्टर पिन रहता है, उसमें आप ये एंटीना लगा सकते हैं। और अगर आप कुछ ऐसे जगह पर रहते हैं जहाँ सिग्नल स्ट्रेंथ बहुत ख़राब है, तो एंटीना लगा के आप सिग्नल स्ट्रेंथ सुधार सकते हैं। उससे आपका स्पीड बढ़ेगा, ज़रूरी नहीं है, लेकिन रिलायबिलिटी बढ़ जाती है जनरली। तो एंटीना से ही गाड़ी खुलती है। तो पहले एंटीना के बारे में सोचिए, आप कहाँ लगाएंगे, कहाँ से बनाएंगे, क्या करेंगे, पूरी वायरिंग सब चीज़। इसीलिए मैंने बोला अडाप्टर पहले खरीद लीजिए ताकि इंडिया में सब चीज़ हो जाए। फिर गुड Software Defined Radio तो मेरे पास तो मुझे गिफ्ट के तौर पे मिला है और इसका दाम करीब करीब एक सौ डॉलर के आसपास आता है। और मतलब डायरेक्टली इंडिया में ख़रीदना मुश्किल है, ये आपको मतलब इनडायरेक्टली इंपोर्ट करा के मंगाना पड़ेगा। अमेज़न पे भी कुछ कुछ Software Defined Radio, लेकिन वो सब बेसिक लेवल के हैं। ये काफ़ी एडवांस radio, मतलब हम काफ़ी चीज़ कर सकते हैं। तो ये मेरे पास है, मेरे आप लोगों को भी आराम से खूब सारा ऑप्शन मिल जाएगा। और फिर बात करते हैं सॉफ्टवेयर में, क्योंकि ये समझिए ये हार्डवेयर जो है ये आधा है, ये सिर्फ डेटा कलेक्ट करता है Radio spectrum पे और उसे सीधे डिजिटल डेटा में कन्वर्ट करके भेज देता है सॉफ्टवेयर को। और सॉफ्टवेयर को बोलता है भैया तुम इसको मिक्स करो, तुम इसको फिल्टर करो, तुम इसको जितना चीज़ करना है सॉफ्टवेयर करो। और अगर आप सही में समझना चाहते हैं ये कैसे होता है कि मतलब एक्चुअल Radio spectrum आता है, वो कैसे डाउन स्पेक्ट्रम किया जाता है, कैसे उसे डिजिटल बदला जाता है, कैसे उसमें इतने सारे बैंडविड्थ डाले जाते हैं, तो मैंने नीचे एक डेडिकेटेड वीडियो दे दिया जो इस बारे में है। लेकिन ये समझ लीजिए मेरे से पहुँच के लौटा हुआ चीज़ है, ये बहुत कॉम्प्लेक्स है। साइन वेव स्पेक्ट्रम ये सब बहुत कॉम्प्लिकेटेड चला जाता है, मतलब इसमें एक एक्चुअल ये समझ लीजिए मैथमेटिकल वैल्यू जैसे कॉम्प्लेक्स वैल्यू कहा जाता है। तो समझ लीजिए बहुत कॉम्प्लेक्स चीज़ है कि वो एक्चुअली कर क्या रहा है कि डेटा का पूरा का पूरा डेटा आपका सॉफ्टवेयर के पास आ रहा है। फिर आपके पास सॉफ्टवेयर होगा जैसे कि SDR शार्प एक काफ़ी पॉपुलर सॉफ्टवेयर है इसके लिए, उसमें आप ऊपर स्पेक्ट्रम रहेगा, ये नीचे वाटरफॉल रहेगा, इसको कलेक्ट करके आप सुन सकते हैं। चाहे तो एफएम से गाड़ी खोलिए, फिर अगर बड़े शहर में तो आपको एरोप्लेन का भी ये मिल जाएगा, एयर ट्रैफिक कंट्रोल सुनने लगेंगे। थोड़ा सा मेहनत वहनत कीजिएगा तो पुलिस वाला बैंड सुनने लगे, थोड़ा और वेदर कीजिएगा तो ये वेदर सैटेलाइट सुनने लगे, वो आप पे। यहाँ पे आप जितना तिगड़म करना है कीजिए। और आ, मतलब आपको SDR नहीं चाहिए, कुछ और भी सॉफ्टवेयर भी आते हैं, तो जैसे ग्नू radio को भी काफ़ी अच्छा नाम दिया जाता है। तो समझिए यही सब टील है। पहले आप एंटीना से गाड़ी बनाइए अपना, एंटीना ले लेने के बाद फिर आप हार्डवेयर खरीदिए, हार्डवेयर खरीदने के बाद सॉफ्टवेयर में काम कीजिए। और ये सब सॉफ्टवेयर बहुत ओपन और बहुत एडवांस होता है। तो ये बात ज़रूर समझिए कि ये आपके ईजी टू यूज़ नहीं है ये सब सॉफ्टवेयर, थोड़ा टाइम देना पड़ेगा आपको। अब बात करते हैं जनरली जहाँ पे इस सब का बात होता है, और इसमें से तो एक radio तो इसमें जो पॉपुलर है उसका नाम ही हैक हैक आर एफ वन दिया हुआ है, तो काफ़ी लोग इसको रिलेट करते हैं कि Hacking से। तो यहाँ पे समझिए कि इंडिया में या हर देश में अलग अलग रूल होता है, तो कुछ कुछ स्पेक्ट्रम पे लिसन करना बैंड है, मतलब ये बैंड पे आप नहीं सुन सकते। जैसे कि कोई बैंड है और मतलब पुलिस वाले विभाग इस्तेमाल कर रहे हैं, भले वो इनक्रिप्टेड नहीं हो, खुला हो कि मतलब आप ट्यून कीजिए सुनने लगें, वो बैन होता है। अब बात अलग है कि बैन होने से क्रिमिनल रुक जाएंगे ऐसा तो होता नहीं है, लेकिन मान लीजिए आप चाहते नहीं फंसना चाहते हैं तो प्लीज़ पुलिस वाले बैंड पे नहीं करें। और कुछ कुछ बैंड इमरजेंसी के लिए रखा जाता है, जैसे कि जैसे मेडिकल हो जाए, एम्बुलेंस हो जाए, या ये सब लोग रखते हैं कि जिसमें आप छेड़खानी गलती से भी ना करें।
जनरली कुछ ही बैंड पे ऐसा होता है, 99% केसेस में आप सुन सकते हैं, चाहे वो एरोप्लेन ही क्यों ना हो, आप सुन आराम से सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाली। लेकिन ट्रांसमिशन के लिए बहुत सारे लॉज होते हैं। अगर एकदम बेसिक ट्रांसमिशन भी करना चाहते हैं, एमेचर radio भी करना चाहते हैं कि कमर्शियल यूज़ नहीं करेंगे, एमेचर ही करेंगे, तो भी आपको एमेचर radio लाइसेंस लेना पड़ेगा। और तो भी उसके बाद भी आपका लिमिट रहेगा कि आप ये सब स्पेक्ट्रम में ही काम कर सकते हैं, दूसरे में छेड़खानी नहीं कर सकते। तो ये ज़रूर समझ लिया कि अगर आप सुनना चाहते हैं कोई दिक्कत नहीं, इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा software defined radio आपको मिलेंगे जो सिर्फ रिसीवर के तौर पर बनाया जाता है, क्योंकि सुनने में कोई दिक्कत नहीं है। बहुत लोग इसका हाई एंड वर्जन लेते हैं जो ज़्यादा गीगाहर्ट्ज़ में जाता है, जैसे ये ये वाला जो मेरे पास है ये मेगाहर्ट्ज़ में जाता है, गीगाहर्ट्ज़ उतना जाता नहीं है ये। लेकिन बहुत लोग लेते हैं जो सिक्स गीगाहर्ट्ज़ तक जाता है, और उससे ये करता है कि बिल्डिंग में जा जाके आ, मतलब जिनका काम होता है कि आप वाईफाई डिप्लॉयमेंट करें, तो वो जा जाके देखते हैं कि radio इंटरफेरेंस कैसा है, क्योंकि आराम से हो सकता है कि आपका सॉफ्टवेयर जो है वो उसमें भी, आपके मोबाइल फ़ोन में भी वही है software defined radio, लेकिन उसका बैंड बहुत छोटा है। तो और अगल अगल बगल कोई बैंड में, जैसे मान लीजिए आपने फाइव गीगाहर्ट्ज़ का radio लगाना है, टू पॉइंट फाइव लगाना है, उसके बीच में कुछ है जो इंटरफेरेंस दोनों में दे रहा है, वो आप कहाँ से देख पाएंगे? सॉ वो तो लॉक्ड है, बाकी सब हार्डवेयर का सॉफ्टवेयर लॉक किया जाता है। लेकिन आप ये खरीदते हैं, SDR खरीदते हैं, वो आपको सीधे दिखा देगा, अरे इस बैंड में यहाँ पे ये ट्रांसमिशन है, तो आप उसके हिसाब से अरेंज कर सकते हैं कि ये ट्रांसमिशन में ये काम करेगा, इस पर ये नहीं करेगा। क्योंकि घुमा फिरा के वाईफाई है क्या, radio ही है। अगर स्पेक्ट्रम नहीं सही से काम कर रहा है, मतलब सिग्नलिंग ठीक से नहीं हो रही, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता आप कितना बढ़िया मोबाइल खरीद लेते हैं। तो इसीलिए समझिए कि सुनने में कोई मनाही नहीं, सिवाय कुछ कुछ जगह को छोड़ के, जैसे खास करके पुलिस radio को। और ट्रांसमिशन में सीधा सीधा कि भैया आपका रूल रेगुलेशन बहुत सीरियस है और उसमें आपको एमेचर radio का लाइसेंस होना चाहिए, और वो लाइसेंस एग्ज़ाम दे के मिलता है। और मतलब चूँकि इंडिया का विभाग है, विज्ञान विभाग इसका सारा चीज़ करता है और है, मतलब बारह साल से अगर उम्र आपका ज़्यादा है, आप ये एग्ज़ाम में अपीयर कर सकते हैं और रेस्ट्रिक्टेड लाइसेंस भी ले सकते हैं। मोर्स कोड अच्छा से अगर आप जानते हैं और उस पर बात कर सकते हैं एट वर्ड पर मिनट के स्पीड से, तो आपको जनरल लाइसेंस मिलेगा। तो उसमें आप ऑलमोस्ट विदेश में भी बात कर सकते हैं, सीधा सीधा अपने घर से दूसरे विदेश में, मतलब लोग तो अंटार्कटिका तक बात करते हैं, जापान में तो बहुत आसानी से बात हो जाता है, सीधे बात, मतलब सीधे आप जापान से बात, इसीलिए बोला लो फ्रिक्वेंसी में बहुत दूर तक ट्रांसमिशन रेंज रहता है, लोग करते हैं, लेकिन उस पर लॉ है, ध्यान रखें, ट्रांसमिशन से बचें। फिर आ, ये तो एक बात हो ही गया कि आधा से ज़्यादा SDR सिर्फ रिसीव ओनली होता है। और आप ये समझिए कि अगर कोई चीज़ इंक्रिप्टेड चीज़ है, जैसे कोई वाईफाई सिग्नल है, जैसे कि पहले टाइम में वाईफाई सिग्नल सीधा अनइनक्रिप्टेड रहता था, तो अभी अगर आप कोई वाईफाई सिग्नल को रिसीव करते हैं तो आपको डेटा दिखेगा, लेकिन वो इंक्रिप्टेड होता है। इंक्रिप्टेड का मतलब होता है कि आपको बिट्स जो दिख रहा है उसका कोई सेंस नहीं बना सकते जब तक उसकी डिक्रिप्टिंग की नहीं हो। तो अगर आप की खुद से बना लेते हैं, जो कि अच्छे हैकर वही करते हैं, डिक्रिप्शन करते करते हैं, ऐसा नहीं होता कि सामान लगा दिया Hacking हो गया, भले इसका नाम हैक एफ वन नहीं है, कुछ करता नहीं है, ये बस आपको दिखा देगा कि ये सिग्नल है, ये डेटा हवा से गुजर रहा है। तो उसमें आप ये कर सकते हैं, अरे मुझे पता है ये डिक्रिप्शन की कौन सा यूज़ कर रहा है, उस डिक्रिप्शन का इस्तेमाल करके आप डेटा डिकोड कर सकते हैं, वो आप पे है, ये औजार नहीं कुछ करने वाला है। और फिर ये समझिए कि SDR जो है हमेशा आपको रॉ सिग्नल दिखा देता है, तो वो सिग्नल जनरली काम का नहीं होता, इसीलिए डिक्रिप्शन की नहीं है तो आप Hacking वैकिंग उस पर कुछ कर नहीं पाएंगे।
और कई बार मिलिट्री भी, जैसे अभी खूब सारा आपको ऐड देखने को मिलेगा कि इंडियन मिलिट्री स्विच कर रही है SDR radio में कम्युनिकेशन के लिए। तो ऐसा क्यों किया जा रहा है? बात यह है कि SDR का रेंज इतना ज़्यादा होने के कारण कि जैसे हम बैटल फील्ड में गए या आप कहीं पे स्टेल्थ ऑपरेशन करना चाहते हैं, वहाँ पे आप स्कैन करेंगे SDR से कि कौन कौन स्पेक्ट्रम यूज़ हो रहा है। और बहुत सारे मिलिट्री मान लिया आप कहीं कर रहे हैं और कुछ सीरियस बंदा है जो सीरियसली ले रहा है, वो radio जैमर लगा के रखा हुआ, लेकिन radio जैमर सिर्फ बहुत एनर्जी खाता है, तो इसीलिए हर स्पेक्ट्रम पर नहीं बैन किया जाता, कुछ पे किया जाता है। तो उनको उनका जैसे मान लिया इंटेलिजेंस था कि भैया ये बैंड पे वेरी हाई फ्रिक्वेंसी पे आ, सब लोग radio इस्तेमाल कर रहे हैं, तो उस पे लिए वो उन्होंने जैमर लगा दिया। अब आपका software defined radio था, आप एक काम करो ना, अल्ट्रा हाई फ्रिक्वेंसी पे आ जाओ, यूएफसी उसमें बैंड नहीं है, आप आराम से बात कर सको। फिर आप बोले नहीं यार उसका इस्तेमाल तो कर सकते हैं, बात तो कर सकते हैं, लेकिन उसका रेंज बहुत कम हो जाता है, बैटरी बहुत खाएगा रेंज बढ़ाने के लिए, तो एक काम करो उससे नीचे आ जाओ। तो इसीलिए software defined radio का इस्तेमाल करके अब इंडियन मिलिट्री इस्तेमाल करेगी उसको कम्युनिकेशन, और चूँकि वो सॉफ्टवेयर डिफाइंड है तो कम्युनिकेशन का इंक्रिप्शन और डिक्रिप्शन बहुत आसानी से चेंज किया जा सकता है, बात बात पे वो बदल सकते हैं। मतलब अभी एक फ़ोन उठाया, एक एल्गोरिदम इस्तेमाल हो रहा था, दूसरा फ़ोन उठाया दूसरा एल्गोरिदम इस्तेमाल, तीसरा इस्तेमाल होगा, कोई मतलब एक ठो की अगर लीक भी हो जाता है या कोई क्रैक ही कर लेता है, गारंटी नहीं रहेगा उसके पास कि वो की हर बार काम करेगा, जैसे अनिग्मा मशीन के साथ था। तो इसे समझिए मिलिट्री इस पर काफ़ी ध्यान देती है, और मिलिट्री के जितने भी इक्विपमेंट होते हैं वो SDR, मतलब पुलिस वाला भी अब लोग SDR पे पहुंच रहे हैं और मिलिट्री तो SDR पे ही रहती है। और वही समझिए कि बहुत सारे आपको जो Hacking वीडियोस दिखेंगे जो काफ़ी इंटरनेट पर पॉपुलर हैं कि इसका इस्तेमाल करके हैक कर लिया, वो सब बहुत पुराने technology पे है। जैसे कि मान लीजिए बहुत सारा पुराना गाड़ी का जो वायरलेस था वो सीधा सीधा radio फ्रिक्वेंसी था, उसको बस आपको रिसीव करना और ट्रांसमिट करना, वो गाड़ी खुद ब खुद खुला, उसमें इंक्रिप्शन नहीं था, डिक्रिप्शन नहीं था, हैंडशेक नहीं था, वो बस एक सिग्नल था, फैंसी सिग्नल था जो जनरली कोई रेप्लिकेट नहीं कर सकता था। लेकिन आप SDR आने के बाद उस सिग्नल को सुने, देखे अरे भैया इसमें तो कुछ डेटा ही नहीं है, जैसे मतलब टीवी रिमोट को हैक करने जैसा बात हो गया। तो वो सब है तो बात अलग है, वो सब में आपको ऑब्वियसली ये हैक करने दे देगा, लेकिन नॉर्मल जो फैंसी मूवी Hacking वो नहीं होगा इससे, ये बात ज़रूर समझ लें। वो आप पे है कि आप डिक्रिप्ट कर पाते हैं कि नहीं। तो ये था एक प्रेजेंटेशन SDR के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा हो, कुछ तो सीखने को मिला हो, और अगर ऐसा है तो प्लीज़ लाइक करते हैं, दोस्तों शेयर करते हैं, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक कर सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चलेगा कितना ना पसंद हुआ। मैं आपसे कहूँगा कि कमेंट लिखें, मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।